रेडीमेड स्टाइल hijab Cap बनाने के लिए मैंने शिमर लाइक्रा फैब्रिक लिया है और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि लाइक्रा फैब्रिक पर परफेक्ट स्टिचिंग कैसे होगी। सो एक ट्रिक के साथ आप अपना लाइक्रा फैब्रिक बहुत ही आसानी के साथ सिल सकते हैं। सो गाइज़ यहाँ पर आप अगर लाइक्रा फैब्रिक नहीं लेना चाहते तो अपनी पसंद का कोई भी फैब्रिक जैसे कॉटन फैब्रिक भी ले सकते हैं, जिसमें ये hijab Cap डिज़ाइन आप बना सकते हैं। और वीडियो में दिखाया गया मेजरमेंट सभी यंग गर्ल्स और लेडीज़ को फिट आएगा। आप मेरा मेजरमेंट को फॉलो करके अपना cap बना सकते हैं। और अगर आप ज़्यादा छोटा या ज़्यादा बड़ा साइज़ बनाना चाहते हैं, यानी परफेक्ट अपने हिसाब से बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें अपना हेड सरकमफ्रेंस लेना होगा। तो यहाँ से हम अपने सर की गोलाई लेंगे, इस तरह से इंच टेप करेंगे। सो मेरे मेजरमेंट में 22 इंच आई है। सो आपका 20, 21, 22, 23 कुछ भी आ सकता है। सो जितने भी सर की गोलाई होगी हम चेक कर लेंगे। तो फ़िलहाल ये देखिए यहाँ पर ये 22 इंच आई है। सो बस अब हमने इसका मेजरमेंट ले लिया है। अब आपका जो भी मेजरमेंट आए तो उसमें से 5 इंच घटा देना है, यानी मैं 22 इंच में से 5 इंच माइनस करूँगी तो बचा 17 इंच। तो हमने यहाँ पर 17 इंच का फैब्रिक कट करना है जो कुछ इस तरह से यहाँ तक आएगा और पीछे की तरफ यहाँ पर हमारी इलास्टिक आएगी इतने पोर्शन में। सो 5 इंच की हम इलास्टिक लगाएंगे और 17 इंच का अपना फैब्रिक लेंगे। तो ये हम साइड में रखेंगे। अब देखिए जो मैंने फैब्रिक लिया है वो कुछ इस तरह से लिया है। सो हमारे मेजरमेंट में 17 इंच आया था, तो 17 इंच में हमने 1 इंच ऐड कर लेना है, जो हो गया 18 इंच। 1 इंच हम सीमिंग अलाउंस के लिए लेंगे, दोनों तरफ से आधा आधा इंच सिलेगा। और इस तरह से इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने 18 इंच ली है, यानी 18 बाय 18 का एक फैब्रिक पीस ले लेना है। सो गाइज़ इस पीस में मैंने थोड़ा सा जॉइंट लगाया है इसको स्क्वायर करने के लिए। आप एक जैसा फैब्रिक ले सकते हैं, जॉइंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये जॉइंट मेरा अंदर की साइड आ जाएगा। ये देखिए ये मैंने जॉइंट लगाया है। सो जब हम इसको स्टिच करेंगे तो ये जो जॉइंट है वो अंदर की तरफ कवर हो जाएगा। बट आप 18 बाई 18 का एक फैब्रिक पीस लेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। अब मैं इसको इस तरह से फ़ोल्ड कर लूँगी। फ़ोल्ड करने के बाद इसके दोनों सिरों को हमने सिलना है। तो जब भी मैं कोई लाइक्रा फैब्रिक के साथ कुछ भी वीडियो पोस्ट करती हूँ तो उसमें एक कमेंट जो है वो कॉमन होता है कि हमारी मशीन लाइक्रा फैब्रिक पर नहीं चलती है। सो गाइज़ लाइक्रा फैब्रिक जो होता है वो थोड़ा सा स्मूथ होता है, स्ट्रेचेबल होता है, तो उस पर ज़्यादातर मशीनें नहीं चलती। अगर आपकी भी मशीन लाइक्रा फैब्रिक या किसी हौजरी फैब्रिक पर नहीं चलती है सो आप ये वीडियो में दिखाई गई ट्रिक को फॉलो करके इस तरह के फैब्रिक पर आ, सिलाई आसानी से कर सकते हैं। अब चलिए देखते हैं कि ये जो ट्रिक है वो किस तरह से है। सो, सबसे पहले मैंने ये टेप ले लिया है। ये ब्लैक कलर का या वाइट कलर का कोई भी इस तरह का टेप ले लेना है। सो, ये मैं ब्लैक वाला यूज़ कर रही हूँ। अब इसमें से थोड़ा सा हम ओपन करेंगे।
उसके बाद हमारी मशीन के ये जो फुट है, इसके नीचे हमने सिंपली इस तरह से इसको चिपका देना है, बस इस तरह से। और आगे से यहाँ से कट कर देंगे और पीछे जो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा है यहाँ से भी कट करके निकाल देंगे। तो अब मैं आपको दिखा देती हूँ ये टेप मैंने किस तरह से लगाया है। तो ये देखिए, ये टेप को मैंने जस्ट पैरों के नीचे चिपका दिया है और निडल में मैंने थ्रेड भी डाल लिया है। अब मैं आपको दिखाऊंगी जो सिलाई है वो हमें किस तरह से करनी होगी। तो ये वही 18 बाय 18 का फैब्रिक है जो हमने कट किया था। इसको मैंने डबल फोल्ड कर लिया है। इसकी रॉन्ग साइड ऊपर की तरफ है। अब यहाँ से सिलाई करना स्टार्ट करेंगे और जब हम सिलाई करेंगे तो आप देखिए सिलाई बिल्कुल उसी तरह से आई है जैसे हमारे नॉर्मली सिंपल फैब्रिक पर आती है, कॉटन फैब्रिक पर आती है। तो इस तरह से आप अपना लाइक्रा फैब्रिक बहुत ही आसानी के साथ सिल सकते हैं। आप देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, इसके जो टाँके हैं बिल्कुल परफेक्टली आए हैं, कोई भी टाप नहीं आई है, धागा नहीं खिंचा है, स्मूथली सिलाई एक एक टाँका परफेक्टली आया है। इस तरह से सिलाई करते हुए बीच बीच में एक या दो बार आपको टेप जो है चेंज करना होगा। सो बस इस तरह से हम अपना ये बाकी का फैब्रिक सिलेंगे। तो देखिए ये वाली जो सिलाई है वो हमने कंप्लीट कर ली है। अब इसको सीधा कर लेंगे। अब देखिए जो हमने सिलाई लगाई है वही सिलाई को पकड़ते हुए हम एक साइड में कर लेंगे और ये जो जॉइंट था वो हमारा अंदर की तरफ आ जाएगा। इसके बाद ये जो दोनों साइड के खुले सिरे हैं यहाँ पर हम इस तरह से गैदर्स बनाएंगे। सो ये गैदर्स आप डायरेक्ट मशीन से भी बना सकते हैं या फिर आप इस तरह से भी बना सकते हैं। तो मैं हाथ वाली सुई में धागा डालकर इस तरह से लंबे लंबे स्टिचेस लगाऊंगी, यानी दूरी पर थोड़े थोड़ी ये टाँके जब हम लगाएंगे और धागा जब खींचेंगे तो ये गैदर्स बन जाएंगी। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो अब तक समझ आ गई होगी और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप hijab के और डिज़ाइन देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर hijab प्लेलिस्ट एक बार चेकआउट ज़रूर करें। सो देखिए इसी तरह से अब हम दोनों साइड में ये गैदर्स बना लेंगे। इसके बाद हमने एक और लाइक्रा पीस लेना है। सो यहाँ पर एक छोटा सा फैब्रिक पीस ले लिया है मैंने। इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने साढ़े चार इंच ली है और लंबाई 10 से 11 इंच तक ले लेंगे, यानी हमारी जितनी भी लंबी लास्टिक होगी उसका डबल ले लेंगे। सो हमारे पास जो लास्टिक है उसकी जो लंबाई है वो पाँच इंच है और चौड़ाई इसकी डेढ़ इंच है। अब देखिए हमने अपने सर की गोलाई बाईस इंच नापी थी, उसमें से हमने पाँच इंच कम कर दिया था। सत्रह इंच पर हमने ये वाला पीस कट किया था और जो हमारा पाँच इंच बचा था उसके बराबर हम लास्टिक ले लेंगे। सो यहाँ पर लास्टिक अब पाँच या चार इंच ले सकते हैं, यानी अगर आपने पाँच इंच कम किया है तो लास्टिक अगर आप चार इंच भी लेंगे तो भी ठीक रहेगा, बट मैं बड़े साइज़ के लिए बना रही हूँ इसलिए मैंने पाँच इंच लिया है।
और जितनी लंबी इलास्टिक होगी उसका डबल करके फैब्रिक ले लेंगे। और देखिए फैब्रिक की चौड़ाई इस तरह से डबल करने के बाद आगे की तरफ मैंने आधा इंच एक्स्ट्रा निकाल दी है ताकि ये जो इलास्टिक है ये इसके अंदर आसानी से आ जाए। अब यहाँ से हम आधा इंच का दबाव लेकर, यानी यहाँ से इलास्टिक से जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उस पर सिलाई कर लेंगे और सिलाई करने के बाद इसको सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद अब हमने इसके अंदर इलास्टिक इंसर्ट करनी है। सो सेफ्टी पिन की हेल्प से हम ये इलास्टिक को इसके अंदर इस तरह से इंसर्ट कर देंगे तो ये बहुत आसानी के साथ अंदर चली जाएगी। अब इसको हमने थोड़ा आगे लेकर जाना है और उसके बाद ये जो इस साइड में सिरा है इसको हमने फैब्रिक के साथ स्टिच करना है इस तरह से। और इस पट्टी पर जो सिलाई आई थी वो हम बीच में रख लेंगे। तो यहाँ बीच में रखने के बाद अब यहाँ से हमने सिलाई लगानी है। इसके बाद अब देखिए जो सेफ्टी पिन है बाहर की तरफ लाएंगे और इसका ये जो दूसरा सिरा है यहाँ लाकर हमने इसको सिल देना है, यानी इसके दोनों सिरे बंद कर देंगे। और जो हमने सेंटर में सिलाई वाला पार्ट रखा है ये हम बीचों बीच रखेंगे यहाँ पर। अब बस इस सिरे को भी हम सिल के अच्छे से निकाल देंगे और इसको जब हम खींचेंगे तो ये गैदर्स को इक्वल कर लेंगे। अब इन दोनों को सिलने के लिए इलास्टिक वाला जो ये पार्ट है इसको हम गैदर के ऊपर रखेंगे और यहाँ से आधा इंच की सिलाई लगाकर इसको पक्का कर देंगे। तो इसको सिलते हुए सिलाई थोड़ा आराम से करें क्योंकि यहाँ पर जो लेयर है फैब्रिक की और इलास्टिक की वो काफ़ी ज़्यादा मोटी है। तो दो से तीन सिलाई लगाकर इसको अच्छे से लॉक कर देंगे। अब इसी तरह से हमने इलास्टिक का ये सिरा दूसरी साइड में स्टिच करना होगा। तो पहले यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक धागे कट कर देंगे। अब एक चीज़ मैं आपको और बता देती हूँ, जो गैदर्स हैं वो हमने अपनी इलास्टिक की चौड़ाई के हिसाब से डालनी होगी। यहाँ पर जितनी भी हमारी चौड़ी इलास्टिक होगी उतनी ही चौड़ी यानी उतनी ही दूरी की हमें ये गैदर्स बनानी है। सो बस इस तरह से रखकर हम इसको भी इस साइड से सिल देंगे। बस सिलाई को हमने पक्का कर लेना है अच्छे से। तो लीजिए इसी सिलाई के साथ हमारा रेडीमेड जैसा hijab Cap तैयार हो चुका है। ये देखिए कितना ब्यूटीफुल और कितनी आसानी के साथ हमने ये लाइक्रा फैब्रिक स्टिच किया है। अब अंदर की साइड से ये जो फैब्रिक और इलास्टिक है इसको अगर आप कवर करना चाहते हैं तो उसके लिए आप थोड़ा सा फैब्रिक और ले लीजिए और यहाँ से लगभग डेढ़ से दो इंच चौड़ी दो पट्टियाँ कट कर लीजिए। आप चाहें तो ये पार्ट स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि इतना कुछ ख़ास ज़रूरत नहीं है इसको कवर करने की, बट जो लोग चाहते हैं इसको कवर करना सो बस एक पट्टी लेंगे हम, यहाँ से रखकर इसको सिलाई करेंगे और उसके बाद इस सिलाई को इस तरह से इसको कवर कर देंगे। सो ऐसे करके ये जो एजेस हैं हमारे धागे और ये इलास्टिक के सिरे ये कवर हो जाएंगे और इसी के साथ ये हमारा cap तैयार हो गया है। अब देखिए जो cap की सिलाई वाली साइड है सो एक साइड पर किनारे पर जो सिलाई आई है वो चीज़ हम ऊपर रखेंगे और ये फोल्ड वाली साइड नीचे की तरफ लेके जाएंगे गर्दन की तरफ। अब हमने ये cap इलास्टिक यहाँ रखकर इस तरह से बस पहन लेना है।
तो बहुत ही आसानी के साथ ये पहना भी जाएगा, कोई बांधने का झंझट भी नहीं होगा और इसकी फ़िटिंग भी बहुत अच्छी आती है। अगर आप Inner cap पहनना पसंद करते हैं तो आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर करें। ये किसी भी फैब्रिक के साथ बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं स्ट्रेचेबल फैब्रिक हो। सो गाइज़, उम्मीद करती हूँ अब तक आपने इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दिया होगा। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये रेड वाला जो Inner cap है ये भी मैंने बिल्कुल रेडीमेड जैसा बनाया है। इसकी वीडियो भी आप लोगों ने काफ़ी पसंद की है। सो इसका लिंक भी मैं एंड स्क्रीन पर लगा दूँगी, सो वहाँ से आप चेक कर लेना। Thanks for watching this video.